अस्सलाम अलेकुम विएर्स वेलकम बैक टू एनदर व्लॉग हमारी सिविक 95 टोटल जो कोस्ट आई है तक्रीवन तक्रीवन मेरे खालते पांच लाके लंसम आई है अस्सलाम अलेकुम विएर्स वेलकम बैक टू एनदर व्लॉग उमीद करता हूँ सब खेहरे से होंगे तो आज का जो विलॉग है वो है सिविक 95 पर ठीक है जी आप लोगों को दिखाता हूँ ब्लैक 95 आखिम बैक की कंप्लीट होगी है तो आप लोगों को गाड़ी दिखा रहा हूँ कि अब गाड़ी कंप्लीट होगे कैसी लग रही है तो चलें पहले सबसे पहले गाड़ी को देखते हैं बैक पे मेरे गाड़ी है और डिटेलिंग रही है हमने और अप से आलकुट जा रहे हैं आकिम बई को गाड़ी डिलीवर करने है तो पहले गाड़ी के बारे मैं आपको कुछ डिटेल्स बताता हूं किया क्या काम किया और किस तरीके से हुए और किस प्रोसेस से होके गाड़ी चलती रही आगे आईए पहले गाड़ी देखिए यह रिजी सर गाड़ी है हमारी सिविक 95 पाइव पर्ल, ब्लैक, रेड पर्ल के साथ गाडी कोटिंग हुई है ठीक है गाडी पे बहुत डस्ट है स् टाइम मैं आप लोगों को दिखाता हूँ यह देख लें यह गाडी पर डस्ट है काफी ज्यादा गाड़ी पे इस टेम काफी ज़्यादा डस्ट है आप लोगों को वीडियो नजर ही आ रही होगी लेकिन ये पिक्चर आप देखें पिक्चर में आप लोगों गाड़ी पता चलेगी कि गाड़ी की किया कंडीशन है गाड़ी माशाला बहुत माइंड ब्लॉइंग जैसे कहते संद की जिसे कहते हैं कोटिंग हुई है गाड़ी की माशाला की की चीज जिसे कहते हैं ना क्यों लोगों ने निगा लिए बोनर्ट देखें बिल्कुल मेरा रूआ पड़ शीशा जिसे कहते हैं ये बूती भी नजर आरी मेरी वैल डन तालिया होनी चाहिए यार हमारे कोटिंग हमने आटो लाइन से कराई है फ्रेंट हैडलाइट क्रिस्टल में गनवर्ड की हुई है सबसे पहले आपको इसकी पार्किंग में बड़ी इंगलीश लगती है यार इंटीर पी दिखाता हूं यह गाड़ी डस्पढ़ी है उसनम जे उन्होंने काया जी के गाड़ हाँ जी अभी नहीं हुआ है एक पंट रोक है हाँ जी यह हुआ कैमरा भी हमारा चका चक है क्रिस्टल हैडलाइट्स साइड वाले इंडिगेटर यालो पेपर लगावा है हैच का बंपर नियो इसका बॉनट डाला है हमने ताके पुटीन ना लगे जीरो पुटीन इसी मान पुटीन नेट किसम की शाइन दे रहा है माशाएलला है है एक पंपर न्यू बॉनट फैंडर वही रिम्स के बारे में डिटेल वह विलोग नंबर आइठिंक 6 या 7 में विलोग नंबर 6 और 7 में रिम्स की डिटेल है रिम टायर्स की हमने कहां से रिम से मंग वाई है कहां त दोबारा पता दूँ यह हमने मंग वाई है जी डीप लुक सहथराबाद से और माशाला बहुत अच्छी क्वालिटी टायर्स यहीं से लिए हमने काबली आदिल भाई की शौप से आप लोगों को वी लोग नंबर 7 या वी लोग 8 बेखें आप लोगों को पता चल जाएगा पर क्या सूर्थ याला बगी गाड़ी फूल डश्ट वीए स्टेम यह जैपनीज लोगो एक किसम का हमने दिया था जैपनीज टॉच दे रहे थे अब गाड़ी अब बैक से दिखाता हूं जी एलेडी लाइट्स इंस्टॉल की है एक्जास्ट डक्टल स्पोईलर ठीक है और केमर शेंबर नहीं है पहले गाड़ी डड़ लोग थी लेकिन अब गाड़ी जो है अपनी नॉर्मल हाइट पर है सांड सिस्ट्म इसके अब बड़ा है अब यही पी किसम कर लगवा है हाकिम भी ने वह भी आप लोगों को सुना के चक कराता हूं अंदर से इंटीरियर देखें पहले यलो पोशिश इस गाड़ी का ना पता है समान के अमलों को समान बड़ा महंगा मिले इस गाड़ी का पता है क्या क्या चीज़ें हम लो देखें जिए इस गाड़ी का समान बहुत महंगा है यह वेधर सिप्स तक्रीबन 6,000 रुपे के लिए थी गोले तक्रीबन 6,000 रुपे के लिए हैं औ इसके चैनल तक्रीब उसके बाद सारी वेधर स्टिप्स के ओपर कुरूम की वेधर स्टिपिंग की है कि के इंटीर आपको बॉनट दिखाता हूं समान जो है ना गाड़ी का यार इसका बहुत महेंगारी से कहते हैं यह जी इंजन रूम माशला नेटन क्लीन डी 17 इंस्ट्रा आप लोगों को गाड़ी के बारे में डिटेल दे दिया इस गाड़ी वेट वेट अई तक्रीवन तक्रीवन मेरे घल से पांच लाग के लमसम आई है वह पांच लाग में सारे सोच रहूंगे कि यार इतनी से हैं बढ़ी कोस्ट क्यों कर दी अलागे बंदो सुनते जो अठ एक बीस एक तीस के रिम टायर पांच शे हजार रुपे के गोले वेदर स्टिप अंदर वाले बास्किट दस हजार रुपे की जो अंदर लगिया थी डैश बूर्ड की पोशिश फ्यूल पंप पांच शे उड़े इंजन की क्लच प्लेटें साउंड सिस्टम बीस से रुपे का और लॉयरिंग्स फिर उसके पार गाड़ी उठाओ गाड़ी करो बहुत कुछ करते करते यार क्या आप तो खैर अधाने हो रही हैं अधानों के बात बात करते हैं अभी हम जा रहे हैं गाड़ी से आलकोट आकिम भाई को देने थैंक यू सौमाज अलाफेज